उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव से पहले योगी सरकार ने अनुपूरक बजट पेश कर पिटारा खोला है। सरकार ने गुरुवार को आठ हज़ार चार सौ उनहत्तर करोड़ रुपए का अनुपूरक बजट पेश किया। इस बजट में 24 घंटे बिजली की आपूर्ति और काशी विश्वनाथ दर्शन के आवंटन किया गया है। इसके साथ ही खेल विभाग को भी 10 करोड़ रुपए का फंड दिया गया है। अनुपूरक बजट में किसे क्या मिला? 24 घंटे बिजली आपूर्ति के लिए पावर कॉरपोरेशन को 10 अरब, हर घर बिजली योजना के लिए अलग से एक करोड़ रुपए, खेल विभाग को अनुपूरक बजट में 10 करोड़ रुपए, काशी विश्वनाथ दर्शन के लिए 10 करोड़ रुपए का प्रावधान, किसान और वृद्धावस्था पेंशन के लिए 670 करोड़ रुपए जारी किए गए। सूचना विभाग को 150 करोड़, यूपी गौरव सम्मान के लिए 10 करोड़। क्यों लाया जाता है अनुपूरक बजट? सरकार हर साल अपना बजट पेश करती है, लेकिन अगर बीच में ही सरकार को फंड की कमी पड़ने लगती है तो अनुपूरक बजट लाया जाता है। आम बजट की तरह ही अनुपूरक बजट को भी सदन में पेश करना होता है। उत्तर प्रदेश में अगले कुछ महीने में ही विधानसभा चुनाव है। ऐसे में योजनाओं को लागू करने और प्रोजेक्ट के काम में तेजी लाने के लिए सरकार को फंड की जरूरत है, इसलिए ये बजट लाया गया है। योगी सरकार का इस साल ये दूसरा अनुपूरक बजट है। इससे पहले अगस्त में ही सरकार ने 7,300 करोड़ रुपए का अनुपूरक बजट पेश किया था। पहले अनुपूरक बजट में क्या था? 18 अगस्त को योगी सरकार ने इस साल का पहला अनुपूरक बजट पेश किया था। ये 7,301 करोड़ रुपए का बजट था। इस बजट के जरिए सरकार ने युवाओं के रोजगार और किसानों के गन्ना सहित विकास योजना को पूरा करने का दांव चला था। इस बजट में सरकार ने रोजगार के लिए 3000 करोड़ रुपए का बजट रखा था। इसके अलावा बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे के लिए अतिरिक्त 100 करोड़ रुपए और बलिया लिंक एक्सप्रेसवे के लिए 50 करोड़ रुपए का आवंटन किया था। इसके साथ ही आशा कार्यकर्ताओं के मानदेय में बढ़ोतरी के लिए 130 करोड़ रुपए और शिक्षा मानदेय बनाने के लिए 124 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया था।